बदोही पुलिस और सुरक्षा एजिंसियों ने सोना तसकरी करने वाले एक बड़ी गैंग का परदाफाश किया है ये गिरो ना सर्फ बेहाश शातिर तरीके से इंटर स्ट्रेट स्मागलिंग करता था बलकि इनके कबजे से 13 किलो सोना भी बरा मत हुआ है ट्रैकिंग के दौरान में तसकरों ने कार छोड़ कर फरार होने की कोशिश भी की लेकिन दो को पुलिस ने धर दबोचा अब इस गिरो के जाल की उस्टाश को लेकर पुलिस ने कारवाई शुरू कर दी है और जाश परताल भी की जा रही एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं यूपी के भदोवी में पुलिस ने एक कार को रोग कर तलाशी ली तो सबके होश उड़ गए कार के अंदर जो कुछ दिखा वो ना सिर्फ एक बड़े रैकेट की तरफ इशारा करता है बलकि इससे साफ हो गया कि तसकरी के जाल की जड़े कितनी गहराई तक पर अप चुकी है पुलिस ने सोने के तसकरों के खिलाब बड़ी कारवाई की है दो लोगों के पास से पुलिस को 13 किलो सोने के बिसकेट बरामद हुए है इन सोने के बिसकेट की कीमत की अगर बात की जाए तो आठ करोर रुपे से जादा की कीमत बताई जा रही है दरसल कोतवाली इलाके में पुलिस से बैरिकेटिंग लगाई थी, रूटीन चेकिंग की जा रही थी इसी दोरान एक कार बैरिकेटिंग की तरफ आई और अचानक तीन लोग पुलिस को देखकर कार से निकल कर भागने लगे कार छोड़कर भागे लोगों से अचानक हडकम बच गया पुलिस की एक टीम इन लोगों की घिरबंदी के लिए निकली तो दूसरी टीम ने कार का मुआयना किया पुलिस के लोग जब गाड़ी के पास पहुचे और अंदर की तलाशी ली तो कार से आठ करोड रुपए के सोने के बिस्किट बरामद हुए दर असल पुलिस को पहले से ही इनपुट पिल गया था कि जिले के अंदर तसकरों की गतिविधी तेज हुई है ऐसे में पुलिस से पुरे जिले में एंट्री और एग्जिट पॉइंट पॉइंट पर चेकिंग बढ़ा दी थी इसी बीच इन तसकरों से सामना हो गया हाला कि पुलिस टीम ने फरार हुए तीर तसकरों में से दो को गिरफतार किया है इन लोगों के पास से तेरा किलो सोना बरामत हुआ है जिसकी कीमत आठ करोड रुपय है दोनों ही आरोपी महरास्ट के रहने वाले हैं इस कारवाई के उपरांद हम लोगों ने जो है इस अर्टिगा गाड़ी को इंटरसेप्ट किया गाड़ी को इंटरसेप्ट करते वक्त ये तीम जो लोग इसमें सवार थे ये गाड़ी छोड़कर भाग गए, लॉक करके गाड़ी को, उसके बाद मेरे द्वारा SOG टीम को भी इसके पीछे लगाया गया और कोमिंग ओपरेशन की गई उस पूरे एरिया में, कोमिंग ओपरेशन के दौरान दो लोग पुलिस के हत्ते चड़े और उनसे 13 किलो के गोल् कोई पुलिस एजनसी के साथ मिलकर इस गैंग के जड़ों को खोद निकालने के काम में जुटी है, देखना ये है कि आखिर इस रैकेट के तार कितनी दूर तक पहले है दिनिस पटेल, न्यूज 18 भदोही